कपाल भाती का अभ्यास करेंगे हम लोग और हम आपसे हैं प्रार्थना करना चाहते हैं कि पूरे मन लगाकर के ध्यान के साथ में अनुष्ठान पूजा की तरह जब हम प्रणयाम का अभ्यास करते हैं और हमारे विचारों में सुब सुम हमारे कर्मों में हमारे इंद्रियों क जो भी कर्म होते हैं प्रतिपल उसमें हम हमेशा यह प्रार्तना करते हैं प्रमात्मा से कि है प्रमात्मा मेरे दवारा कभी भी नासुब सब्द निकले नासुब कर्म हो और नासुब विचार हमारे उत्पन हो इसलिए अपने सरीर को शुद करते हुए अपने विचारों को प परण्याम होता है दुनिया का वो कैसे करते हैं तरीका पहले बताएंगे करने का उसके बाद में फिर फाइदा बताएंगे और हम लोग प्रैक्टिस भी करते रहेंगे तो आई चलते हैं धर्मेंद्र जी के पास कपाल अरफात होता है मस्तिघृ और भाति का मतलब होता है टीवति आभा तेज परकार इस परण्याम मेंड शांसो को छोड़ना है और नाभी के नीचे भाटका मारना है और कि 구aL सांसो को छोड़ना है लेने का प्रयासना ही किलेगा कुषण करना है करते रहिए और इनके दवारा लाफ जो मिलता है उनका भी हम स्रोड़ा करते रहेंगे ऐसा करते हुए सभाविक रूप से पेट में अकुंचन और परसारून की किरिया होती है परन्याम करते समय मन को सांस रखिए आखे बंद मन सहज बिलकुल ध्यान परन्याम में होना चाहिए मैं बार बार यही कहूँगा परन्याम करते समय आखे बंद रखिए मन सहज मन कही जाए तन को रखिए ठीग यह मन ऐता है यह घूमने का पर्यास करता है लगर फिर आपके शरीव नहीं आता है यह दूसरे जगा रही नहीं सकता यह द्यान आत्मा का भ्यास चल रहा है यह सबसे फैदा मोटे आदमियों को सो परसे ग्रांटी के साथ आप एक महीना लगतार कपाल भाती कर दीजिए बिलकुल आपका सही सौलित हो जाएगा और जो पेट निकला हुआ है वो अंदर चला जाएगा झाल कुला है झाल कुला है झाल का कुला आपका जाएगा तो आपका झाल झाल